Pregnancy conceive करने के बाद से ही गर्भवती महिलाओं के शरीर में कई तरह के नए नए बदलाव आने लग जाती है। इन्हीं बदलावों में से एक है उल्टी, उबकाई या मितली होना, यानी कि मॉर्निंग सिकनेस होना। प्रेगनेंसी की पहली तिमाही में ऐसा होना, यानी कि शुरुआती तीन महीने में उल्टी, उबकाई या फिर मितली होना, घबराहट होना, मॉर्निंग सिकनेस होना एक कॉमन बात है। लेकिन अगर आपको ये समस्या लगातार दूसरी और तीसरी तिमाही में हो रही है तो यह किस बात का संकेत है? क्या इससे गर्भ में पल रहे बच्चे को खतरा हो सकता है? नमस्कार दोस्तों, मैं खुशबू तोमर एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपका प्रेगनेंसी से रिलेटेड एक और नए वीडियो में, जहां पर आज का वीडियो एक बार फिर से उन महिलाओं के लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल होने वाला है जिन्हें प्रेगनेंसी के दौरान मॉर्निंग सिकनेस की समस्या ज्यादा रहती है। क्योंकि फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि प्रेगनेंसी की दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान मॉर्निंग सिकनेस रहना किसका संकेत है और क्या इससे गर्भ में पल रहे बच्चे को किसी भी तरह का कोई नुकसान हो सकता है। इसके साथ ही आगे वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान होने वाली उल्टी, मितली या उबकाई से गर्भ में लड़का या लड़की होने का अनुमान कैसे लगाया जा सकता है। अगर आपको भी उल्टी, मितली, उबकाई, घबराहट, मॉर्निंग सिकनेस ऐसी कोई समस्या बहुत ज्यादा हो रही है दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान, तो आज का वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल होने वाला है। वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें। वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए फटाफट से जान लेते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं को उल्टी उबकाई क्यों आती है। देखिए, वैसे तो प्रेगनेंसी के शुरुआती हफ्तों में, यानी कि शुरुआती बारह हफ्ते तक काफी सारी महिलाओं को उल्टी, उबकाई, मितली होना ये प्रेगनेंसी का शुरुआती लक्षण होता है। यानी कि पीरियड मिस होने से पहले अगर आपको उल्टी, उबकाई, जी मचलाना, सुबह ही सुबह एकदम से बहुत ज्यादा घबराहट होना, ऐसी समस्याएं हो रही हैं तो ये प्रेगनेंसी का शुरुआती लक्षण भी माना जाता है। क्योंकि जैसे ही आप प्रेगनेंसी कंसीव कर लेते हो तो आपकी बॉडी में हार्मोन्स चेंज होते हैं, एस्ट्रोजन हार्मोन का लेवल जब बढ़ जाता है तो आपकी बॉडी में क्या है कि ऐसी समस्याएं होने लग जाती है और इन्हीं समस्याओं से आप पता कर सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं या फिर नहीं। तो देखिए, शुरुआती तीन महीने तक अगर आपको ये समस्या हो रही है तो ये नॉर्मल है, शुरुआती लक्षण है जो कि तीन महीने के बाद अपने आप ही ठीक हो जाते हैं। लेकिन अगर ये समस्या आपको दूसरी और तीसरी तिमाही में हो रही है तो यह किस बात का संकेत हो सकता है, इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं और इसे घरेलू तरीके से कैसे ठीक किया जा सकता है। क्योंकि फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के सिम्टम्स प्रत्येक महिला के अलग-अलग होते हैं। ऐसा नहीं है कि प्रत्येक महिला को यानी सभी महिलाओं को प्रेगनेंसी में उल्टी उबकाई की समस्या होती है। काफी सारी ऐसी महिलाएं जिन्हें ऐसा कुछ भी यानी मॉर्निंग सिकनेस जैसी किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं होती है। लेकिन अगर आपको प्रेगनेंसी की दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान उल्टी, उबकाई, जी मचलाना ऐसी समस्या सुबह ही सुबह नहीं, दिन में कभी भी हो रही है, सुबह में, दोपहर में, रात में, कभी भी किसी भी चीज को आपको देखकर उबकाई आने लग जाती है, उल्टी करने का ऐसा मन होता है, तो इसे घर में लड़की होने का सबसे सटीक इशारा माना जाता है। क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जिन महिलाओं के घर में लड़की होती है उन्हें मॉर्निंग सिकनेस ज्यादा होती है, थकान, कमजोरी ऐसी समस्याएं थोड़ी ज्यादा रहती हैं।
वहीं जिन महिलाओं को दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान मॉर्निंग सिकनेस, घबराहट, थकान, कमजोरी ऐसी समस्याएं बिल्कुल भी नहीं होती, यानी कि शुरुआती तीन महीने तक तो होती हैं, लेकिन उसके बाद ये समस्याएं अपने आप ही ठीक हो जाती हैं और फिर नहीं होती हैं, तो इसे घर में लड़का होने की तरफ इशारा माना जाता है। तो फ्रेंड्स देखिए, उल्टी, उबकाई, मितली वैसे तो ये शुरुआती दिनों में होना प्रेगनेंसी के शुरुआती लक्षण है, लेकिन अगर ये आपको दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान हो रहे हैं तो आप इस तरीके से अपने शरीर में समझकर इससे गर्भ में लड़का या लड़की होने का अनुमान भी लगा सकती है। हालांकि इनका कोई वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है, लेकिन पुराने जमाने से ये जो मान्यताएं अभी तक चली आ रही हैं और हमारी समाज में प्रचलन में भी है। और फ्रेंड्स यकीन मानिए, प्रेगनेंसी में ये जो सिम्टम्स है ना, ये जो संकेत है वो सटीक साबित होती है। इसीलिए फ्रेंड्स इन दो लक्षणों को अपने शरीर में समझकर आप भी घर बैठे बिना सोनोग्राफी Altrasound की मदद लिए हुए पता कर सकते हैं कि प्रेगनेंसी के कौन से महीने तक या किस हफ्ते तक आपको ये जो उबकाई या उल्टी या मितली जैसी समस्या होती है, यानी कि प्रेगनेंसी में कब तक आपको मॉर्निंग सिकनेस की समस्या होती है।
अब जानते हैं।
तो देखिए, प्रेगनेंसी जैसे आप कंसीव कर लेते हो उससे लेकर बारहवें हफ्ते तक आपको ये समस्या लगातार हो सकती है, क्योंकि शुरुआती बारह जो हफ्ते होते हैं, वैसे तो छह हफ्ते तक आपको इम्प्लांटेशन की जो प्रोसेस है वो चलती रहती है और उसके बाद काफी सारी महिलाओं की थोड़ा लेट या जल्दी हो जाती है। तो इम्प्लांटेशन की प्रोसेस के दौरान क्या होता है कि आपको ऐसी समस्या हो सकती है जैसे थकान होना, कमजोरी महसूस होना, चक्कर आना, घबराहट होना, उल्टी, मितली, उबकाई जैसी समस्याएं हो सकती हैं। लेकिन तीन महीने के बाद ये समस्या अपने आप ही ठीक हो जाती हैं। अगर आपके साथ ऐसा नहीं हुआ है, आपकी ये जो समस्याएं वो कम होने की जगह दूसरी तिमाही के दौरान और भी ज्यादा बढ़ती जा रही हैं, आपके लिए ये समस्या बहुत ज्यादा हो गई है, आप कुछ भी ठीक से खा नहीं पा रही, जरा सा कुछ खाती हैं उल्टी हो जाती है, जरा सा कोई भी जूस पीती हैं, पानी पीती हैं, उल्टी हो जाती है, यानी कि आपके शरीर में किसी भी तरह का कोई भी पोषक तत्व नहीं पहुंच रहा, तो इससे आपके घर में पल रहे बच्चे को काफी नुकसान हो सकता है। ऐसा होने पर आपको घर नहीं बैठना है, तुरंत ही आपको डॉक्टर से संपर्क करना है, जिससे कि इस समस्या का समय रहते छुटकारा पाया जा सके। इसके साथ ही एक सबसे जरूरी बात जो कि मुझे लगातार कमेंट में बोलते हैं कि मैम हमें तो मॉर्निंग सिकनेस होती नहीं है, तो देखिए ये जरूरी नहीं है, मैंने आपको पहले ही बताया है कि प्रेगनेंसी के दौरान मॉर्निंग सिकनेस, उल्टी, घबराहट, चक्कर ऐसा अगर आपको हो रहा है तभी आप प्रेग्नेंट है। कई बार क्या होता है, कई सारी महिलाएं दो महीने तक, तीन महीने तक की प्रेग्नेंट हो जाती हैं, यानी कि उन्होंने प्रेगनेंसी टेस्ट कर लिया है। कई सारी महिलाएं तो ऐसी हैं जो प्रेग्नेंट होती हैं, उन्हें कोई भी लक्षण महसूस नहीं होते, उनके पीरियड्स मिस हो जाते हैं और वो इसे लाइटली ले लेती हैं, टेस्ट नहीं करती हैं, दो से तीन महीने तक उन्हें कोई सिम्टम्स नजर नहीं आते, फिर भी वो प्रेग्नेंट होती हैं। तो देखिए प्रेगनेंसी का एक्सपीरियंस हर महिला का अलग होता है, जरूरी नहीं है कि अगर आपको उल्टी उबकाई आएंगी तभी आप प्रेग्नेंट हो, नहीं भी आती है तब भी आप प्रेगनेंसी कंसीव कर लेते हो। अब जानते हैं उन कारणों को जिसकी वजह से प्रेगनेंसी के दौरान कुछ महिलाओं को मॉर्निंग सिकनेस की समस्या थोड़ी ज्यादा होती है। सबसे पहला कारण है कि प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं के शरीर में क्या है कि हार्मोन्स में उतार चढ़ाव आता है। ऐसी स्थिति में एस्ट्रोजन हार्मोन का लेवल बढ़ जाने की वजह से आपको उल्टी, मितली या उबकाई की समस्या हो सकती है। दूसरी बात, प्रेगनेंसी के दौरान जो महिलाएं बहुत ज्यादा स्ट्रेस लेती हैं, तनाव में रहती हैं, हर चीज को बहुत गहराई से सोचने लग जाती हैं, प्रेगनेंसी का कोई लक्षण उन्हें नजर आया या फिर दूसरी महिलाओं को नजर आया, उन्हें नहीं नजर आया, तो इन सारी बातों को लेकर बहुत ज्यादा सोच लेती हैं, तो ऐसी स्थिति में भी क्या होता है कि उन्हें उल्टी उबकाई जैसी समस्या हो सकती है। तीसरी बात, प्रेगनेंसी के दौरान जैसे आपकी जर्नी थोड़ी थोड़ी करके आगे बढ़ती है तो आपका गर्भाशय का आकार भी बढ़ता है। इससे क्या है कि आपकी पाचन क्रिया स्लो हो जाती है, आपका खाना ठीक से नहीं पचता है, जिससे आपको पेट संबंधी ये सारी दिक्कतें हो सकती है। अब देखते हैं कि अगर आपको प्रेगनेंसी की दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान भी लगातार उल्टी उबकाई मितली की समस्या हो रही है तो इसे पहले घरेलू तरीके से कैसे ठीक किया जा सकता है। तो देखिए, प्रेगनेंसी के दौरान अगर आपको लगातार बहुत ज्यादा उल्टी उबकाई की समस्या हो रही है या फिर नॉर्मली आप जब भी कुछ चीज खाती हैं तो उसको खाने से पहले आपको उबकाई आने लग जाती है, उल्टी के समान होता है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको ऑरेंज जूस पीना है। पहले तो खूब सारी मात्रा में आप अच्छी मात्रा में पानी पीजिए, क्योंकि अभी गर्मियां हैं तो आपको पानी की मात्रा थोड़ी ज्यादा लेनी है। दूसरा, आप फलों का जूस पी सकती हैं, आप सब्जियों का सूप बनाकर पी सकती हैं, टमाटो सूप पी सकती हैं, आप जैसे खीरा है, नींबू है, इसके डिटॉक्स वाटर बनाकर भी पी सकती हैं। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होते हैं और आपके शरीर में पानी की कमी भी नहीं आती। अगर आप नींबू पानी पीती हैं, शिकंजी बनाकर पीती हैं, ऑरेंज जूस पीती हैं, अदरक वाली चाय पीती हैं, तो इससे भी क्या होता है, आपकी उल्टी उबकाई में काफी मदद मिल जाती है। इसके साथ ही याद रखें कि प्रेगनेंसी की दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान आपको एक मार में बहुत ज्यादा खाना नहीं खाना। दूसरी बात, अगर आपको उल्टी उबकाई मितली मॉर्निंग सिकनेस जैसी समस्या दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान हो रही है तो इसके लिए क्या करना है, आपको रात में सोने से लगभग दो से तीन घंटे पहले चीज या प्रोटीन युक्त चीजों का सेवन करना है। जैसे स्नैक्स जो होती हैं जिनमें प्रोटीन की मात्रा ज्यादा होती है, उन चीजों का थोड़ा सा सेवन करना है। इसके अलावा आपको क्या है कि लिक्विड वाली चीजों का ज्यादा सेवन करना है, जिससे कि आपका खाना ठीक से डाइजेस्ट हो जाए और आपको मॉर्निंग सिकनेस जैसी समस्या ना हो। उम्मीद करती हूँ प्रेगनेंसी के दौरान अगर आपको उल्टी उबकाई मितली घबराहट चक्कर कमजोरी ऐसी समस्या हो रही है तो ये वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल रहने वाला है। वीडियो अगर अच्छा लगता है, पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में शेयर करना ना भूलें। इसके साथ ही आपकी प्रेगनेंसी का भी कौन सा ट्राइमेस्टर चल रहा है, आपको अपनी प्रेगनेंसी में क्या-क्या सिम्टम्स नजर आ रहे हैं, मैंने जो सिम्टम्स बताए हैं इनके अलावा आपको और क्या-क्या महसूस हो रहा है, आप मुझे कमेंट में जरूर बताइए। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे ऐसे ही नई-नई इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हर रोज प्राप्त होती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए धन्यवाद।